तो हमने स्पेक्ट्रम की सीरीज़ में लास्ट में पढ़ा था किसके बारे में, अल्फांसो डी अल्बुकर्क के बारे में। अब जो नेक्स्ट गवर्नर है पुर्तगाल के, पोर्तुगीज़ के, उनका नाम है NINO DA CUNHA। अब हम पढ़ेंगे NINO DA CUNHA के बारे में। तो NINO DA CUNHA जो थे वो पोर्तुगीज़ के गवर्नर के रूप में उन्होंने ऑफिस को संभाला था। उनका इंडिया में इंटरेस्ट था नवंबर 1529 से, और वो कम से कम उनका almost one year later shifted the headquarter of the Portuguese government in India from Cochin to Goa. उनको रहना जितने साल था उसे एक साल और लेट तक वो यहाँ पे इंडिया में रहे थे, लेकिन उन्हें शिफ्ट कर दिया गया था पोर्तुगीज़ गवर्नमेंट ने कोचीन से कहाँ पर शिफ्ट कर दिया था, गोवा में शिफ्ट कर दिया था। यानी कि वो यहाँ पर जब उन्हें गवर्नर बनाया गया था उससे एक साल पहले से ही वो यहाँ रह रहे थे, लेकिन रह कहाँ रहे थे, कोचीन में रह रहे थे। लेकिन बाद में जब उन्हें गवर्नर के रूप में पोस्ट दे दी गई तो पोर्तुगीज़ गवर्नमेंट ने उसने क्या कर दिया, उसे शिफ्ट कर दिया। कोचीन से कहाँ शिफ्ट कर दिया, गोवा में, क्योंकि गोवा जो था वो पोर्तुगीज़ का सेंटर बन चुका था, क्योंकि उसको अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने 1510 में सुल्तान, जो कहाँ का सुल्तान था, बीजापुर के सुल्तान से लीज पर ले लिया था। ये कब किया, नवंबर में, ठीक है ना। बहादुर शाह जो था गुजरात का, during his conflict with the Mughal emperor Humayun, जब बहादुर शाह गुजरात का रूलर था, जब उसका हुमायूं के साथ में कन्फ्लिक्ट हुआ, इस समय रूलर कौन था, हुमायूं रूलर था, ठीक है ना। हुमायूं रूलर था। हुमायूं के कौन था, अकबर का पिताजी, अकबर के पिताजी का नाम हुमायूं था, ठीक है। अकबर कब बनेंगे, 1556 में, उससे पहले हुमायूं थे। तो जो बहादुर शाह गुजरात के रूलर थे, उनका जब कन्फ्लिक्ट हुआ मुगल एम्परर हुमायूं के साथ में, तो उन्होंने पोर्तुगीज से हेल्प मांगी और पोर्तुगीज ने उन्हें हेल्प दी। कब मांगी थी, 1534 में, ठीक है ना। The island of Bassein with its dependence, तो जो आइलैंड था, आइलैंड किसका, बसीन, जो बसीन आइलैंड था, with its dependency and revenue, तो जब उन्होंने उनकी हेल्प करी थी तो उन्होंने उसको प्रॉमिस किया था कि वो क्या करेंगे, उसको ड्यू बेस को दे देंगे। किसने किया था, बहादुर शाह को गुजरात ने। किसको कहा था प्रॉमिस, पोर्तुगीज़ को, ठीक है। सीट कब है, 1554 में। कौन सा बेस देना था, ड्यू बेस देना था, जो है ना, डिपेंडेंसी और रेवेन्यू के लिए। तो बहादुर शाह का रिलेशन जो था पोर्तुगीज़ के साथ में बहुत अच्छा हो गया जब उन्होंने हुमायूं से गुजरात को जीत लिया। हुमायूं से गुजरात को जीता, कब जीता, 1536 में। तो since the inhabitant of the town started fighting with the Portuguese, Bahadur Shah wanted to raise a wall of partition. लेकिन वो जब देखते थे कि जो टाउन है उसमें लगातार पोर्तुगीज़ से लड़ाई झगड़ा हो रहा है, तो बहादुर शाह ने क्या करा, एक दीवार बनाने की, पार्टीशन की दीवार बनाने की इच्छा रखी। लेकिन पोर्तुगीज़ ने इसको अपोज किया और लगातार इस बात पे चर्चाएँ होती रहीं। तो गुजरात का जो रूलर था उसे पोर्तुगीज़ की शिप में इन्वाइट किया गया और उसे 1537 में मार दिया गया। यानी पोर्तुगीज़ ने उसे इन्वाइट किया रूलर ऑफ गुजरात को, ठीक है ना, पोर्तुगीज़ शिप में, और किल्ड इन Thirty seven fifteen thirty seven में उसे क्या कर दिया गया? किल्ड कर दिया गया। तो जो दा कुन्हा था, NINO DA CUNHA था, उन्होंने उन also attempted to increase Portuguese influence in Bengal. इन्होंने भी कोशिश की कि ये जो अपना पोर्तुगीज़ का इन्फ्लुएंस है उसे बंगाल में इंक्रीज़ कर पाएँ। कहाँ पे? बंगाल में। ये जो अब तक बात हो रही थी ये गुजरात यानी वेस्ट की थी, ईस्ट यानी बंगाल में इंक्रीज़ कर पाएँ। क्यों? किसकी मदद से? ये चाहते थे कि जो हुगली नदी है वहाँ पर ये अपने कुछ हेडक्वार्टर्स ओपन कर लें, ठीक है, नेशनल हेडक्वार्टर्स जो है ये अपने ओपन कर लें। तो फेवरेबल कंडीशन क्या थी पोर्तुगीज़ के लिए? एक तो इंडिया में गुजरात को छोड़कर rule by the powerful Mahmud Begada. उस समय किसका रूल चल रहा था? पावरफुल महमूद बेगर का रूल चल रहा था, ठीक है ना, गुजरात को छोड़ करके बाकी जगह पे, excepting Gujarat ruled by the powerful Mahmud Begada का। कब से कब तक? 1458 से 1511 तक, ठीक है। जो नॉर्थ पार्ट था वो बहुत पूरी तरीके से डिवाइड था छोटी-छोटी पावर्स में। ये पोर्तुगीज जब भारत में आए थे तब हमारे भारत की जो हालत थी उस बारे में बताया जा रहा है कि किस तरीके से जो नॉर्दर्न पार्ट था इंडिया का वो छोटी-छोटी पावर्स में डिवाइड था और गुजरात को छोड़ के बाकी जो पार्ट है उस पर किसका रूल था? महमूद बेबर का था, फोर्टीन नाइन्टी, 1458 से 1511 तक। काफ़ी लंबा समय है 58 से लेकर के 11 तक। डेक्कन में क्या होता है कि जो बहमनी किंगडम था वो टूट गया था स्मॉलर किंगडम में। जब पोर्तुगीज आए भारत में, ये तब की बात है, जो बहमनी किंगडम था हमारा डेक्कन का वो स्प्लिट हो चुका था छोटे-छोटे किंगडम्स में। उनमें से कोई भी एक ऐसी पावर नहीं बची थी जिसके पास नेवी वर्थ अच्छी नेवी हो, और ना ही कोई अपने आप अपनी नेवल स्ट्रेंथ को डेवलप करने की कोशिश कर रहा था, ना ही उसने सोचा था। अगर हम और ईस्ट की बात करें तो वहाँ पे हम देख रहे थे जो चाइनीज़ एम्परर थे उनका नेविगेशनल सिस्टम, चाइनीज शिप जो थी वो वहाँ तक पहुँच चुकी थी। अरब के जो मर्चेंट्स थे और जो शिप ओनर्स थे हु अंटिल देम, वो भी इंडियन ओशियन ट्रेड में अभी भी डोमिनेंट थे जब पोर्तुगीज थे तब। They had nothing to match organisation and unity of the Portuguese. कुछ भी ऐसा नहीं था जिसकी मदद से पोर्तुगीज़ अपने आप को ऑर्गेनाइज कर पाए और यूनाइट कर पाए। तो पोर्तुगीज़ जो थे वो किसके साथ आए? अपनी कैनन्स के और शिप के साथ आए, ठीक है ना। Had placed, had cannons placed on their ship. उन्होंने अपनी जो हथियार वगैरह थे किस पे प्लेस्ड कर रखे थे? अपने शिप पे। अब पोर्तुगीज़ की स्टेट कौन सी है? देखो जनरल टेंडेंसी है कि underestimate the Portuguese hold in India. ज़्यादातर ये सोचा गया कि पोर्तुगीज़ को बहुत मतलब अंडर एस्टिमेट किया गया कि वो किस इंडिया में अपना जो है होल्ड कर पाएँगे या नहीं कर पाएँगे। लेकिन एस्टाडो पोर्तुगीज द इंडिया स्टेट, इसको क्या बोला जाता है? स्टेट ऑफ पोर्तुगीज इंडिया, यानी ऐसी जगह जिसपे पोर्तुगीज़ ने अपना कंट्रोल किया उसको क्या बोला है पोर्तुगीज़ लैंग्वेज में? द स्टेडो पोर्तुगीज और the स्टेडो पोर्तुगीज the India. Was in fact a larger element in Indian history. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बड़ा फैक्टर है इंडियन हिस्ट्री में, इसका बहुत बड़ा क्रेडिट भी है। बहुत सारे जो कोस्टल पार्ट है इंडिया के वो पोर्तुगीज़ की पावर की कंट्रोल में रहे कम से कम 50 साल तक। Within fifty years of Vasco da Gama, यानी वास्को डी गामा जब भारत में आए थे 1498 से उसके आगे 50 साल तक अप्रोक्सीमेटली फिफ्टीन, फोर्टीन फोर्टी एट तक अप्रॉक्सीमेटली फोर्टीन फिफ्टीन फोर्टी एट तक सॉरी फोर्टीन नाइन्टी एट से फिफ्टीन फोर्टी एट तक जो पोर्तुगीज़ की पावर थी वो इंडिया में काफ़ी रही। उन्होंने बहुत सारी, उन्होंने गोवा के कोस्ट पे सिक्सटी माइल्स का एरिया जो है ऑक्यूपाइड कर लिया था। और वेस्ट कोस्ट में उन्होंने मुंबई ठीक है? वेस्ट कोस्ट में उन्होंने मुंबई से दमन और दीव तक उन्होंने और गुजरात तक भी अपनी अप्रोचेस बना ली थी, मुंबई, दमन एंड दीव और गुजरात तक। उन्होंने नैरो ट्रैक्ट किया था चार इंपॉर्टेंट पोर्ट्स को, जिसमें बहुत सारे टाउन्स और विलेजेस थे। और साउथ में उन्होंने क्या करा था, बहुत सारे सी पोर्ट्स और फोर्ट्रेस को, ट्रेडिंग पोस्ट को भी क्लेम किया था, जैसे कि मैंगलोर, साउथ में मैंगलोर है, कन्नानोर है, कोचीन है और कालीकट है। ये चार इंपॉर्टेंट पोर्ट्स थे जो पोर्तुगीज़ के कंट्रोल में रहे, मैंगलोर, कन्नानोर, कोचीन और कालीकट। कालीकट तो शुरू में था ही उनके पास, उन्होंने कोचीन और कन्नानोर को भी लिया था, उसके बाद एक और एक्स्ट्रा लिया, वो क्या था, मैंगलोर। उसके बाद में उनकी जो पावर थी मालाबार में कंसोलिडेट नहीं हो पाई थी, क्योंकि उनका इन्फ्लुएंस इस हद तक नहीं था लोकल रूलर के ऊपर कि वो अपना पावर और अच्छे से इंक्रीज कर पाते। पोर्तुगीज ने जो है अपनी मिलिट्री पोस्ट और सेटलमेंट्स भी ईस्ट कोस्ट में बनाए, जिसका नाम क्या था, सैन थोमे। सैन थोमे जो कि ईस्ट कोस्ट में था, चेन्नई में, चेन्नई हमारा ईस्ट में, ईस्ट कोस्ट में पड़ता है, वहीं पर था एक जगह सैन थोमे। सैन थोमे में उन्होंने अपनी मिलिट्री पोस्ट और सेटलमेंट्स बनाए थे। और कहाँ पर बनाए थे, नागपट्टनम आंध्र प्रदेश में, यानी सैन थोमे जो कि चेन्नई में था और नागपट्टनम आंध्र प्रदेश में उन्होंने अपने मिलिट्री पोर्ट और सेटलमेंट्स बनाए। Towards the end of the sixteen century, जैसे सिक्सटीन सेंचुरी खत्म हुई तो एक वेल्दी सेटलमेंट ग्रो होने लगा, कहाँ पे, वेस्ट बंगाल हुगली के अंदर, ठीक है। Envoys and ambassador were exchange between Goa and many of the major kingdoms in India of the time. इस समय जो एम्बेसडर थे, ठीक है, जो राजदूत थे, उनका भी एक्सचेंज शुरू हो गया था, कहाँ पे, गोवा और भारत के बहुत सारे किंगडम्स में, जिससे कि पोर्तुगीज़ का उन सब के साथ बातचीत रहती थी, ट्रेड वगैरह, व्यापार की बातचीत, ट्रीटीज़ वगैरह साइन होने लगी। और गोवा के बीच में और डेक्कन सुल्तान के बीच में ट्रीटी भी साइन हुई थी। गोवा और डेक्कन सुल्तान की जो ट्रीटी साइन हुई थी वो कब हुई थी, 1570 में गोवा और डेक्कन सुल्तान के बीच में ट्रीटी जो है साइन हुई थी, जो रेगुलरली रिन्यू होती रही जैसे जैसे किंगडम लास्ट हो गया। पोर्तुगीज जो थे उन्होंने हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाया सक्सेसिव बैटल्स में और अपनी पावर को बैलेंस रखने में, किस किस के बीच में, विजयनगर और डेक्कन सुल्तान के बीच में, क्योंकि डेक्कन और मुगल और मुगल्स और मराठा उसके बीच में भी उन्होंने हमेशा बैलेंस बना के रखने की कोशिश की। पोर्तुगीज जो थे पहले यूरोपियन थे जो भारत में आए थे और, और ऐसे भी यूरोपियन थे सबसे एंड में भारत से गए थे। कब, जब 1961 में भारत सरकार ने अपने गोवा को और दमन और दीव को इनसे रिकैप्चर किया था, तब ये भारत से गए थे, गोवा एंड दमन और दीव को। पोर्तुगीज का एडमिनिस्ट्रेशन भारत में, तो जो हेड ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन था वो कौन था, वाइसरॉय था, जो कितने साल के लिए सर्व करता था, तीन साल के लिए। उसके साथ उसकी हेल्प करने के लिए कौन होता था, उसका सेक्रेटरी, यानी कि जो हेड ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन का नाम है वाइसरॉय। टेन्योर कितना है, तीन साल, और किसके उसकी हेल्प के लिए किसे अपॉइंट किया जाता था, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, ठीक है ना। उसके बाद और साथ ही साथ उसकी ये काउंसिल भी हुआ करती थी। दूसरी इंपॉर्टेंट ये था वेदोर द फजेंदा, यानी ये रिस्पॉन्सिबल होता थी पोस्ट रेवेन्यूज़ के लिए, कार्गोज के लिए, ठीक है ना, और फ्लीट यानी कि आर्मी के लिए। तो जो फोर्ट्रेस है, फोर्ट्रेस यानी कि फोर्ट्रेस मतलब चा, चारों ओर से एक दूसरे किसी चीज़ को कवर कर लेना। फोर्ट्रेस जो है कहाँ से? फ्रॉम अफ्रीका टू चाइना, यानी जो फोर्ट्रेस था कहाँ से कहाँ तक था? अफ्रीका से चाइना तक फोर्स भी आया करती थी। कैप्टन थे, जो कैप्टन होते थे ना, उनको असिस्ट करने के लिए कुछ व्यक्ति होते थे, उनको बोला जाता था फैक्टर, ठीक है ना। कैप्टन के साथ में कुछ व्यक्ति होते थे, उन्हें असिस्ट, उन्हें मदद करने के लिए उन्हें फैक्टर बोला जाता था, ठीक है ना। जो फोर्ट्रेसेस आते थे, यानी व्यापार करने के लिए व्यापारी आते थे अफ्रीका से चाइना में, अफ्रीका टू चाइना, तो उनके साथ कुछ कैप्टन्स होते थे उनकी हेल्प करने के लिए, जिनको हम फैक्टर बोला करते थे। उनकी पावर इंक्रीज होती गई, ठीक है ना। Difficulty of by the difficulties of communication and was too often use for personal ends, क्यों अब क्योंकि एक तो कम्युनिकेशन सिस्टम नहीं था, तो फैक्टर्स ने क्या करना शुरू करा, अपना पर्सनल इंटरेस्ट सर्व करने के लिए अपना पर्सनल बिजनेस करना शुरू करा, और इससे क्या हुआ, पोर्तुगीज को लॉस हुआ। उनकी रिलीजियस पॉलिसी, पोर्तुगीज की रिलीजियस पॉलिसी क्या थी? The Moors with the bitter enemies of the Portuguese in North Africa. देखो पोर्तुगीज के नॉर्थ अफ्रीका में जो मूर थे वो उनके बहुत ही कर्रे वाले, बहुत ही टाइट वाले उनके दुश्मन थे, ठीक है ना, बहुत गहरे दुश्मन थे उनके। कहाँ पे थे? मूर, उनका नाम उनको जाना किससे जाए? मूर से, जो बेटर एनिमी थे पोर्तुगीज के अफ्रीका में, ठीक है ना, नॉर्थ अफ्रीका में, अफ्रीका के भी नॉर्दर्न पार्ट में, ठीक है ना, जो अरब्स थे, ठीक है ना, और वो उनके मूर एनिमीज थे, डिफिकल्ट एनिमीज थे बहुत ज़्यादा, जो कि नॉर्थ अफ्रीका में थे। Arriving in the East, of Portuguese brought with them the same zeal to promote Christianity and wish to persecute all Muslims. जब अरब्स जो थे वो आए थे, उन्होंने क्या करा था, अपने मुस्लिम धर्म को प्रमोट किया था। लेकिन जब अरब्स वो पोर्तुगीज आए तो उनका क्या था, रिलीजियस धर्म क्रिश्चियनिटी। तो उन्होंने भी कोशिश की अरब की मुस्लिमिनिटी को रिप्लेस करके किसको रिप्लेस कर दिया जाए, उसकी जगह पे क्रिश्चियनिटी को रिप्लेस कर दिया जाए और जो मुस्लिम है उनको परसिक्यूट कर दिया जाए। तो मुस्लिम्स की तरफ उनका जो व्यवहार था बहुत ज़्यादा इंटॉलरेंट था। पोर्तुगीज जो थे वो शुरुआत में उनका हिंदूज की तरफ जो व्यवहार था वो काफ़ी टॉलरेंट था, ठीक है ना। हिंदूज की तरफ जो व्यवहार था वो काफ़ी टॉलरेंट था, मुस्लिम की तरफ उनका व्यवहार काफ़ी परसिक्यूट था, इंटॉलरेंट था, ठीक है ना, स्टार्टिंग में ही। और उन्होंने जब इंट्रोडक्शन दिया था, अपने गोवा को इंक्रीज किया था, लैंड लीज पे लिया था, तो जो हिंदूज जो थे, there was a change Hindus, तो हिंदूज को भी उन्होंने परसिक्यूट करना शुरू कर दिया अपने क्रिश्चियनिटी को इंक्रीज करने के लिए। लेकिन उनका जो इंटॉलरेंट बिहेवियर था, तो जैस्यूट जो थे उन्होंने गुड इंप्रेशन बनाया कहाँ पे, अकबर के दरबार में। जैस्यूट जो थे उन्होंने काफ़ी अच्छा इंप्रेशन बनाया अकबर के दरबार में, जिसकी वजह से जो मुगल एम्पायर का इंटरेस्ट जो था, Mughal emperor interest in question of theology, उन्होंने सोचा था हम किसी तरीके से मुगल एम्पायर का इंटरेस्ट सर्व करें और अपने धर्म को भी आगे बढ़ाएं। तो इस तरीके की कोशिश की जैस्यूट ने अकबर के दरबार में अपना इंप्रेशन बढ़ा के। तो सितंबर 1579 में क्या होता है, अकबर क्या करता है, एक लेटर फॉरवर्ड करता है किसको, गोवा की अथॉरिटीज़ को, और इनको रिक्वेस्ट करता है कि वो अपने कोई भी दो लर्न्ड प्रीस्ट जो हैं हमें उसके दरबार में भेजें। कब करता है अकबर, 1579। गुजरात विजय इस समय तक हो चुकी थी, फतेहपुर सीकरी का निर्माण चल रहा था। सितंबर 1579 में अकबर ने गोवा में अपने राजदूत भेजे और उनसे रिक्वेस्ट की कि उन, उनको इनवाइट करा कि उनको दो रिलीजियस प्रीस्ट को, कि दो रिलीजियस प्रीस्ट, दो लर्न प्रीस्ट आप मेरे दरबार में भेजें, क्योंकि अकबर सभी धर्मों के बारे में जानने की इच्छुकता रखता था। सितंबर 1579 में गोवा से रिक्वेस्ट की कि वो दो लर्न प्रीस्ट उसके दरबार में भेजें लेटर फॉरवर्ड करके। तो जो चर्च की अथॉरिटी थी गोवा में, उसने इसको एक्सेप्ट करा इन्विटेशन को, और उसने एम्परर को क्रिश्चियनिटी में बदलने के लिए उसके कोर्ट में कुछ लोग भेजे। जो उसने भेजे उनका नाम क्या था? जेसुइट फादर रोडल्फो एक्वाविवा और एंटोनियो मॉन्सेरेट, ठीक है ना। किसका नाम क्या था? Jesuit fathers Rodolfo Acquaviva and Antonio Monserrate. ये इन तीन पर्सन को सिलेक्ट करके भेजा। जब ये फतेहपुर सीकरी पहुंचे, इसमें फतेहपुर सीकरी का निर्माण चल रहा था। इनवाइट कब किया? 1579 में। ये पहुंचे कब? 18 फरवरी, 28 फरवरी 1580 में। इनवाइट कब किया? 1579 में। रीच कब हुए? 28 फरवरी 1580 में। जब ये इसने रिसीव किया बहुत ही मान सम्मान के साथ में, तो जो एक्वाविवा और मॉन्सीरेट थे वो वापस आ गए तीन साल बाद। यानी सोचो एक्वाविवा और मॉन्सीरेट को वहाँ पहुँच के 1580 में फतेहपुर सीकरी से वापस आए तीन साल बाद। भाई तीन साल तक कुछ तो किया होगा वहाँ पे। तो एक्वाविवा और मॉन्सीरेट तीन साल बाद 1583 में वहाँ से वापस आ गए, ठीक है ना। पोर्तुगीज एंटरटेन ऑफ उनको बहुत मज़ा आया अकबर के साथ बातचीत करने में, अपने क्रिश्चियन फेथ को शो करने में। दूसरा मिशन जो था अकबर ने बुलाया था कब? 1590, यानी कि 10 साल के बाद। यानी पहला बुलाया 1579 में, जो 1580 में पहुंचा और 1583 में वो दो लोग वापस आए। अब उसके 10 साल बाद 1590 में उसने क्या करा? दूसरा मिशन बुलाया। उसके साथ बातचीत कब खत्म हुई? 1592, दो साल तक बातचीत चली। तीसरा मिशन अकबर ने कब इन्वाइट करा? 1595। वो कहाँ पर करा? लाहौर में। उस समय वो कहाँ पर था? उसका कोर्ट लाहौर में था। तो उसने लाहौर में 1593 में, 1592 में, सॉरी हाँ 1595 में तीसरा सेशन बुलाया। पहला 1599 में, दूसरा 1590 में और तीसरा 1595 में लाहौर में उसने बुलाया, ठीक है। 79, 90 और 95 तीन सन याद रखनी है। उसके बाद में उसने कंटिन्यू करा परमानेंट इंस्टीट्यूशन बनाने का, उसका इन्फ्लुएंस भी रहा। तो जेरोम जेवियर और इमैनुअल फिनरपो, ठीक है, फादर नाम था Jerome Xavier and Emmanuel Pinheiro, ये लीडर थे मिशन के। इन्होंने लेटर भेजा, इनको लेटर मिला था कोर्ट से, जिसमें उन्होंने इन्फॉर्मेशन देखी थी अकबर के रीजन की, अकबर कहाँ पर रूल कर रहा है, कैसे रूल कर रहा है, सबके बारे में उन्होंने इन्फॉर्मेशन देखी थी। उसने जेरोम जेवियर और इमैनुअल पिनहीरो ने। प्रिंस सलीम जो थे उस समय तक राजा बन चुके थे, जिनका नाम क्या था और थ्रोन नाम था जहांगीर, जिन्होंने मुस्लिम की उन्होंने निगलेक्ट कर दिया था जेसुइट फादर को। धीरे धीरे करके टेम्प्रोरी अरेंजमेंट होने लगा, जेसुइट का एंड हो गया। अकबर को इंटरेस्ट था, जहांगीर को कोई इंटरेस्ट नहीं था। 1606 में दोबारा से दो सिक्सटीन जीरो सिक्स में ही again renewed his favour to them, दोबारा से उसने मतलब उनके फेवर के बारे में बात करने की कोशिश की, लेकिन एलिगेंट और स्पेसियस चर्च जो थी लाहौर में, उसने अलाउ किया क्या कॉलेजियम बनाने के लिए।
प्रीस्ट के लिए रेजिडेंस बनाने के लिए। 1608 में क्या होता है, ट्वेंटी वैपटिज्म जो होते हैं वो आगरा आते हैं और प्रीस्टली पब्लिसली करते हैं, है ना, और बताते हैं कि किस तरीके से पोर्तुगीज जो है लिबर्टी देते हैं, उनका धर्म अच्छा है। जहांगीर जो है कंडक्ट करता है ज्यूस्ट प्रीस्ट और became hopeful for bringing him with the Christian fold. This hope were believed moreover arrogant action on the part of the Portuguese viceroy created a rift with the Mughal emperor. लेकिन जो उनका एक्शन था वो मतलब इस हद तक नहीं था कि जहांगीर उसे सपोर्ट कर पाते, काफ़ी एरोगेंट बिहेवियर बिहेव कर रहे थे पोर्तुगीज जो थे। Portuguese lose favour with the Mughals. Portuguese ने मुगल्स का फेवर कैसे छो, कैसे लूज कर दिया, कैसे उनके हाथ से मुगल्स का फेवर चला गया। ठीक है, इसके बाद अब हम कल शुरू करेंगे। ठीक है, थैंक यू।